सुप्रभातम आप सभी के लिए मैं विवेक्षर आप सभी का स्वागत करता हूँ संस्कृत भारत की इस वीडियो में और इस एपिसोड में मैं आज आपको विदीशा नगरी का जो एतिहासिक खाम बाबा का इस्तंब है वह दिखाने जा रहा हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं यह सुंदर चभूत्रा जो खंब के चारो तरफ बना हुआ है पत्थर का यह है हजरत मुहम्मद साब के जन्म का जन्म से भी पहले का है और यह है इसका इतिहास है क्योंकि यह जो आप देख रहे हैं यह प्रिवेश द्वार है यहां से हम अंदर आते हैं और यहां से आप भ्रह्मन कर सकते हैं यहां पर एक पट्टी बनी हुई है जो आप देख रहे हैं यह सारी एक बाउंडरी बनी हुई है हमारे भारतिये सनातन धर्म की पहचान इस गरुन इस्तंब में आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी कलाकृती बनाई जाई गई है और इस गरुने स्तम्र में ऐसे बहुत प्यारे कलाकृतियां बनी हुई है और एक ब्राम्मी लीपी में हर्फों में कुछ लिखा हुआ है जिससे ये ग्यात होता है कि यह सुंग राजा ने बनवाया था और सुंग राजाओं में भी भागभत्र नाम के राजा हुए से उनके द्वारा निर्मान किया गया था और ये है हज Argent मुहमध साथ की जन्म से 1500 साल पहले इस स्टमब का निर्मान हुआ था और इसमें जो दाम्मी लिपी हैं उसमें हरफें होती हैं जैसे की एक सैली है उसमें भी प्राकृत एक बोली थी वो प्राकृत बुली में और प्राकृत भासा में अपनी गौरब गाथा गा रही है और आपको मालूम होगा कि यह जो इस्तंब है यह हजरत मुहम्मद साब जब आए भी नहीं थे उससे भी डेड़ सो साल पुराना है अर्था तो आप लोग लगा सकते हैं जब से मुस्लिम धर्म की स्थापना हुई म मैं ऐसा कह सकता हूँ हजरत मुहम्मद साब जब आए थे उनका भी जर्ब जन्म नहीं हुआ था उनके जन्म से भी डेड़ सो बर्स पुराना यह इस्तंब है और यह सुंग राजा के द्वारा बनाया गया था आपको पता ही है भाग भद्र नाम की एक राजा हुए थे उन के लोग कहने लगे थे जब बिडिशा के लोग हैं और जादा तर धीमर लोग इसे पूछते हैं ऐसा उस समय इसलिए लिखा गया था धीमर लोग क्योंकि यह नदी के किनारे पर यह स्तंब बना हुआ है तो वहां पर नदी के किनारे जो मच्वारे रहते थे उन्हें हम धी आप वाजीस हाल आप उसी से मालूम होता है और वीजाक ब्रामी हर्पों में लिखा उनकी हर्त हैं तो ब्रामी tapa happiest में हर्थी हैं तो कि मैंने आपको बताया भी और एक बीजक से मालूम होता है कि यह खंबा गरण द्वज है जो उस प्राकृत भासा को पढ़ने में समर्त हैं उन्हें यह इस बात को मालूम है उनने पढ़के इसका ट्रांसलिसन किया तो उससे मालूम चला कि यह गरण द्वज है जिसको भगव विश्णु के मंदिर के सामने हैली ओदर ने खड़ा किया था और हैली ओदर आपको बता दूं कि तक्चसिला का रहने बाला था वह एक ग्रीक था ग्रीक देश से आया था वह पंजाब के आंति लिक्तित नाम के ग्रीक राजा की तरफ से मद्ध देश्त में भागभद्र के पास वकील था और उसने भागवत अर्थात बैश्णव धर्म को स्विकार क्या लिया था और यहां आकर यह खंबा दो हजार साल से भी ज्यादा पुराना है अर्थात हजरत इसा पूर्व से डिर सो साल पहले बना था और इतियास नीचे दवा हुआ है इसके और मैं आप आप को बताना चाहता हूं कि यह हमारे भारतिये परंपरा में बैशनव धर्म में सबसे प्राचीन इस्तंब है विस तरह की और भी कलाकृतियां हमारे बिलिशा के आसपास देखने को मिलती है मेरा इस चैनल के माध्यम से आप समझत भारत बासियों से यही अन्रोध है कि हम हमारी संस्कृत और संस्कृति की रक्षा जब ही हो सकती है जब हम मिल कर सभी लोग हमारे आसपास जो भी पुरातत्व संग्रालाई की जो चीजे है या आप देख रहे हैं मेरे पीछे यह है उसी के कुछ अवसेस हैं गरण ध्वज के गरण स्तंब की कुछ अवसेस हैं व्हס आहां परण बहुत प्राचीन चीए और यह शिवलिंग्ै आदिशिव इनक हहते हैं भगवान सिव का मंदिर यहां पर बहुत पराना है और यह सिवलिंग भी बहुत पराना है प्राचीर अहर्षा कहा जाता है कि महराजा मादावराज सिंदिया जी ने इसका जीरणोत धर कराया था और आप देख सकते हैं यह इस्तंब जो दिखाई दे रहा है यह इस्तंब खाम बाबा के नाम से प्रिसिद्ध है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस तरह की बहुत सी ऐसी कलाकृतियां हमारे मद्ध साले की अमूल जो निदी है उस अमूल निदी का संरक्षन हम सभी विदिशा वासियों का और भारत वासियों का करतब्ब है और आए कुछ अन्य चित्रों के विसेमें भी मैं आपको दर्सन करा रहेता हूं जैसा कि कुछ बच्चे भी मुझे यहां पर मिले थे तो उन बच यह अच्छा लगा हो आप सभी को तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारी भारती परंपरा से अपने बच्चों को अवगत कराएं जैहिन बंदे मात्रम